नमस्कार दोस्तों, आप सभी का lawsikho के news in flash में। चलिए आज की पहली खबर देखते हैं। Indian Army ने Cambrian Patrol Exercise जो कि UK में हुई थी, इसे जीत लिया है। gold medal भारतीय आर्मी को ये मिला है। भारतीय आर्मी को फोर बाय फाइव गोरखा राइफल्स ने यहाँ पर रिप्रेजेंट करा। टोटल 96 अलग अलग देशों की स्पेशल फोर्सेस और रेजिमेंट्स ने यहाँ पर पार्टिसिपेट करा था इस इवेंट में और उसमें भारत को gold medal मिला है। यह इवेंट जो है Cambrian Patrol Exercise जो है, ये ओलंपिक्स ऑफ मिलिट्री पेट्रोलिंग के नाम से भी जाना जाता है। चलिए अगली जो खबर है ये है भारत में होस्ट होने वाले जनरेशन Next democratic नेटवर्क की। तो 75 देशों के यंग लीडर्स जो है इनको होस्ट करेगा भारत अपने initiative generation next democratic network में। तो इन यंग लीडर्स में जिनकी आयु 35 वर्ष या इससे कम है, भले ही वो रूलिंग या अपोजिशन पार्टी के है, इस डेमोक्रेटिक नेटवर्क में पार्टिसिपेट करेंगे। 25 नवंबर से इस इवेंट की शुरुआत होने वाली है जो कि लोकसभा की स्पीकर ओम बिरला करेंगे। तो जो पहला बैच है इस इनिशिएटिव का, इस इवेंट का, इसमें Bhutan, Sri Lanka, Bangladesh, Japan, Indonesia, Chile और जाम्बिया के लीडर्स जो है, यंग लीडर्स जो है वो पार्टिसिपेट करेंगे। तो इसका ऑब्जेक्टिव ये है कि भारत और इनसे जुड़े हुए जो देश है इनमें यंग लीडर्स को यहाँ पर इनकरेज करे, साथ ही साथ जो भारत का रिच डेमोक्रेटिक कल्चर है इसका, इसे भी यहाँ पर सारे देशों में, सारे जगत में फैलाए। अगली खबर है भारत और Israel के संबंध में। तो भारत और Israel के बीच में एक साझा समझौता हुआ है जिसके अंतर्गत भारत और Israel दोनों ही कोविड नाइन्टीन वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट जो है वो एक दूसरे के इन्हें यहाँ पर रिकॉग्नाइज करेंगे। मतलब भारत में वैक्सीन हुई है अगर किसी नागरिक की तो वो Israel में जा सकता है और उसका कोविड का जो certification है उसे वैलिड माना जाएगा। वही Israel से अगर कोई नागरिक जैसे Israel में वैक्सीन लगी है वो भारत में आता है तो उसे भी भारत द्वारा रिकॉग्नाइज किया गया जाएगा। तो ये निर्णय जो है ये हमारे देश के एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर विदेश मंत्री एस जयशंकर और वही Israel के विदेश मंत्री येर लेपिड की मौजूदगी में लिया गया। उसके अलावा ये भी डिस्कशन शुरू किया गया है हमारे विदेश मंत्री के द्वारा कि भारत और Israel के बीच में जो फ्री ट्रेड एग्रीमेंट नेगोशिएशन है इनकी फिर शुरुआत अगले महीने से की जाएगी। अगली खबर है NITI Aayog से। तो NITI Aayog ने ISRO, Indian Space Research Organisation के साथ में मिलकर geographic information system GIS energy map of India तैयार किया है।
ये सब इस मैप को तैयार करने में energy ministry of government of India जो है इसकी भी महत्वपूर्ण यहाँ पर सपोर्ट रहा। उसके अलावा मैप, ये जो जीआईएस मैप बनाया गया है इसका मुख्य उद्देश्य है कि प्राइमरी और सेकेंडरी सोर्स जो है ऊर्जा के, जो प्राथमिक और द्वितीयक सोर्सेस है, स्रोत है ऊर्जा के, इनको रिकॉग्नाइज करना, साथ ही साथ इसका ट्रांसपोर्टेशन नेटवर्क के लिए एक कंप्लीट प्लान यहाँ पर बनाना, किस तरीके से इसे कलेक्ट और डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा पूरे देश में। अगली खबर है असम में। तो असम में Bhaskarabda को असम के कैलेंडर में, असम के official calendar में आ, सका और जॉर्जियन दोनों official calendar में यहाँ पर ऐड किया जाएगा। Bhaskarabda जो है इसका अगर हम ओरिजिन देखें तो सातवीं शताब्दी में मिलता है। Bhaskarabda ये भास्कर वर्मन जो रूलर हुए हैं कमरूपा किंगडम के, इनको क्राउन किया गया था और इसी दिवस को Bhaskarabda दिवस के रूप में मनाया जाता है। यहाँ पर भास्कर वर्मन जो है, भास्कर वर्मन इनका अपने आप में बहुत महत्व है भारतीय इतिहास में, क्योंकि हर्षवर्धन जो भारत के बहुत बड़े राजा हुए हैं, हर्षवर्धन इनके राजनीतिक सहयोगी थे। तो चलिए आज का जो हमारा news in flash है वो यही समाप्त होता है। मुझे सुनने के लिए आप सभी का धन्यवाद। Thank you. Stay tuned to lawsikho.